Kaise hain आप सब? आप सभी का welcome है आज की इस वीडियो के अंदर। I hope आप सब अच्छे होंगे और मजे में होंगे। और आज की इस वीडियो का हमारा जो टॉपिक है वो है trading का, और trading kaise karte hai, trading करके आप कितना अच्छा अर्न कर सकते हैं, इसके बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, है ना। और trading को लेके हम टाइम टू टाइम आपसे बात करते भी रहते हैं क्योंकि बहुत ज़रूरी है trading. लेकिन आज हम कुछ रूल्स के बारे में बात करेंगे trading के, कि trading करने के लिए ना, trading के लिए कुछ रूल्स होते हैं और उन रूल्स को अगर आप फॉलो करेंगे तो एक अच्छे प्रॉफिटेबल trader बने रहेंगे, है ना। वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। थोड़ा सा trading को और अच्छे से समझेंगे क्योंकि trading कहीं ना कहीं पूरी लाइफ चेंज कर सकती है अगर आप एक अच्छे trader बन गए तो, है ना। और वो कैसे बनोगे, ठीक है, आपको टेक्निकल सब चीज़ें trading के लिए पता होनी चाहिए, आप तभी trading कर पाओगे। लेकिन आज हम कुछ रूल्स के बारे में बात करेंगे। आपको पता है crypto मार्केट में आप trading कर सकते हो, आप शेयर मार्केट में trading कर सकते हो, फॉरेक्स मार्केट में कर सकते हो, जहां आपका मन करे वहां कर सकते हो। लेकिन बाकी मार्केट्स को अगर हम देखें, crypto मार्केट में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बहुत ज़्यादा आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी trading की। आप trading रात को भी कर सकते हैं, आप trading अर्ली मॉर्निंग भी कर सकते हैं, क्योंकि कोई भी crypto आपको हर चौबीस घंटे में कभी ना कभी मौका दे रहा है। अब एक trader की आंख पता है क्या होती है? एक trader की आंख सिर्फ Profit के ऊपर होती है, है ना। जिस तरह एक वो बोलते हैं ना, एक निशानेबाज की आंख सिर्फ निशाने पे होती है, तो trader की जो आंख है ना सिर्फ Profit पे होती है और Profit पे ही होनी चाहिए। एक trader कभी भी नखरे नहीं करता कि ये crypto ऐसा है, इस crypto में मुझे अच्छा Profit नहीं मिलेगा, इस crypto में मैं trading नहीं करूंगा। नहीं, अगर उस trader को, उस trader की आंख को आंख को दिख रहा है कि इस कॉइन के अंदर Profit मिल सकता है, मतलब वो कॉइन कह रहा है कि मैं Profit दे सकता हूं, तो वो trader कभी भी उस अपॉर्चुनिटी को मिस नहीं करेगा। Trader की सबसे बड़ी खासियत यही होती है। Trader अगर आपको बनना है, आपको खुद अपॉर्चुनिटीज ढूंढनी होंगी, और आपको अगर लग रहा है, आपको दिख रहा है trader कहीं ना कहीं अपॉर्चुनिटीज ढूंढ लेता है, तो trader सबसे पहली चीज नखरे नहीं करता, उसकी आंख Profit पे रहती है। वो ये नहीं देखता कौन सा कॉइन है, क्या है, ठीक है। अगर उसमें अच्छा उसका चार्ट हमको दिख रहा है, कुछ उसके अंदर होने वाला है मूवमेंट, तो trader सिर्फ अपना Profit बुक करता है। और Profit बुक करो और निकल जाओ बस, और कुछ भी नहीं करना है। तो trader के कभी भी नखरे नहीं होने चाहिए। और सबसे ज़रूरी चीज़, trading तो आप कहीं से भी सीख लोगे, trading आप सीख लोगे, सभी सीख लोगे, trading हर कोई कर लेगा।
trading करके Profit भी बना लेगा, not a big deal, लेकिन trading करके Profit बनाए रखना, बनाते रहना, कंसिस्टेंट बोलते हैं ना जिसको, कंसिस्टेंट प्रॉफिटेबल trader पता है कौन होता है? जो अपनी कंसिस्टेंसी बनाए रखता है किस चीज में, Profit को, Profit को लेके, मतलब लगातार Profit वो बनाता है। ठीक है, trader को लॉस भी होता है, मैं ये नहीं कह रहा हमेशा आप हर ट्रेड से Profit बुक करोगे, कभी कभी मार्केट भी पलटी मार देता है, कभी कभी मार्केट भी साथ नहीं देता, तो हो सकता है कभी कभी कोई ट्रेड गलत चली जाए, लेकिन अगर एक दो ट्रेड गलत जाती हैं तो उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। कंटिन्यू रहना चाहिए, Profit बनाए रहना, बनाए रखना वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आप trading कर लोगे, आप Profit भी बना लोगे, लेकिन उस जो कला को कायम रखना वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, और वो कायम आप तभी रख पाओगे जब आप अच्छे से एक्सपीरियंस्ड trader बन जाओगे। मैं ये नहीं कह रहा trading करना बहुत मुश्किल है, बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं होता। तो trading के लिए मैं बस इतना ही कहूँगा, टाइम वेस्ट करना छोड़ो। अगर आपके पास टाइम है तो trading को टाइम दो, क्योंकि ये एक ऐसा स्किल है जो आपकी पूरी लाइफ चेंज करने का दम रखता है। तो trading को बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। trading नहीं कर रहे हैं तो करना शुरू कीजिए, सीखना शुरू कीजिए और कुछ रूल्स इनको फॉलो कीजिए, है ना। कोई भी अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है, चाहे आप शेयर मार्केट में कर रहे हो चाहे कहीं भी कर रहे हो, अगर अपॉर्चुनिटी trader को मिलती है वो मिस नहीं करता। इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखें, है ना। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी Profit, आप दो ट्रेड लोगे, तीन ट्रेड लोगे, आपको अच्छा Profit हो जाएगा, ठीक है, लेकिन उस उसके बाद जो ये सिलसिला है उसको कायम बनाए रखने बनाया बनाए रखना वो ज़्यादा ज़रूरी होता है। मतलब कंसिस्टेंसी बहुत ज़रूरी होती है, है ना। ये नहीं कि आपने दो ट्रेड में अच्छा Profit बुक कर लिया, उसके बाद चार ट्रेड आप में आपकी गलत चली गई, लॉस में चली गई, तो आपके भी सेंटीमेंट बिगड़ जाते हैं, है ना। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है आप परफेक्ट ट्रेड लो, प्रॉपर एनालिसिस करो, क्या न्यूज़ आ रही है उस उस कॉइन को लेके, उस crypto को लेके, सब चीज़ें आपको एनालिसिस करने के बाद चार्ट क्या कह रहा है उस कॉइन का, तब आपको अगर कोई अपॉर्चुनिटी दिख रही है तो बिल्कुल तभी आप अच्छा Profit बुक कर सकते हैं, ठीक है। तो trading के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, टाइम टू टाइम हम डिस्कस करते भी रहेंगे, लेकिन एक trader कभी भी नखरे नहीं करता, उसकी आंख सिर्फ और सिर्फ Profit पे होती है, ठीक है। अब आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपने trading कभी की है, आपको trading आती है या नहीं आती है। अगर की है तो आपने आ, कितनी बार Profit बुक किया है, कितनी बार लॉस बुक किया है, है ना, क्योंकि trading भी बहुत ज़्यादा रिस्की है। आ, मैंने जैसे कि अभी कहा कि Profit बुक करना not a big deal, लेकिन उसको कायम बनाए रखना ये सबसे बड़ा चैलेंज होता है trader के लिए, है ना। कंसिस्टेंसी बनी रहे Profit के अंदर तो वो ज़्यादा ज़रूरी होती है, है ना।
तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो I hope इस वीडियो में आपको कुछ रूल्स जो हैं समझ आ गए होंगे trading को लेके। बाकी जो अपडेट रहेंगी trading को लेके, बाकी जो चीज़ें रहेंगी हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक।